चलिए तो बात करने वाले हैं टाटा स्टील की। दोस्तों, एक बड़ी खबर निकल के आ रही है और उसके बारे में डिस्कशन जरूर करेंगे। मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ कि वैसे देखा जाए तो टाटा स्टील की काफ़ी सारी सहयोगी कंपनियाँ हैं और उनके अगर बिजनेस मोमेंटम देखें आपको अलग-अलग देखने को मिलेंगे। किसी बिजनेस के अंदर आपको अच्छा खासा जो है उछाल देखने को मिल रहा हो, किसी बिजनेस के अंदर हो सकता है कि डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिल रहा हो। यहाँ पे देखिए स्टॉक्स के अंदर हम लोग को बेहद लचीलापन देखने को मिल रहा है। जिस तरीके से ऊपर के लेवल देखने को मिले थे, वापस से गिरावट का मोमेंटम भी टाटा स्टील के अंदर इस समय दिखाई दे रहा है। देखिए एक कारण ये भी निकल के आ सकता है कि टोटल मार्केट हम लोग को गिरता हुआ नजर आता है, तो नॉर्मल सी बात है आपको इन स्टॉक्स के अंदर भी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलती है। बट यहाँ पे ये चीज़ समझनी बहुत ज़्यादा जरूरी है कि क्या टाटा स्टील के अंदर जो बाकी की सहयोगी कंपनी है उनका बिजनेस अगर अच्छा खासा रन करता हुआ नजर आ रहा है तो कहीं ना कहीं हम पकड़ कर चल सकते हैं लॉन्ग टर्म के हिसाब से। टाटा स्टील के अंदर अच्छे खासे रिटर्न हम लोग के यहाँ पे बनते हुए नजर आ सकते हैं। दोस्तों, आज एक बड़ी खबर हम लोग को प्राप्त हो रही है, इसके बारे में मैं आपसे बात करने वाला हूँ। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कहना चाहूँगा कि अगर आप फर्स्ट टाइम इस चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, साथ ही बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिएगा। दोस्तों, बताना चाहूँगा कि टाटा स्टील की काफ़ी सारी सहयोगी कंपनियां हैं, चाहे वो एच एस एम एस हो, चाहे वो T S A M L हो, तो काफ़ी सारी इसकी सहायक कंपनियां दिखाई देती हैं। यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि एच एस एम एस में, टी एस एम एल में अपनी अगर हिस्सेदारी की बात करते हैं तो यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा है। अब अगर टोटल हिस्सेदारी की बात करते हैं तो लगभग 26% के आसपास टोटल हिस्सेदारी यहाँ पर ट्रांसफ़र की गई है। अब इस इस हिस्सेदारी को ट्रांसफ़र करने का मेन बेनिफिट क्या है? क्या टाटा स्टील और भी मजबूत हम लोग को दिखाई देगी या फिर इसके अंदर हम लोग को कुछ वीकनेस देखने को मिल रही है जो कि अपने शेयर्स जो है ट्रांसफ़र करते हुए नजर आ रहे हैं, जिसकी वजह से आगे इंपैक्ट हमें इस स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल सकता है। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि लेटेस्ट खबर हम लोग को लगभग दो जुलाई को यानी कि कल देर रात जो है प्राप्त हुई थी। यहाँ पे अभी फ़िलहाल की डेट में कोई भी डिस्क्लोजर नहीं हुआ है कि कितना अमाउंट जो है ट्रांसफ़र किया जाएगा। खाली इतना बताया कि लगभग 26% के आसपास जो यहाँ पे हिस्सेदारी ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा है। अब पूरा माजरा क्या है मैं आपको बताना चाहूँगा। टाटा स्टील ने फ्राइडे को अनाउंस किया था कि Himalaya steel mill services private limited में अपनी लगभग 26% की हिस्सेदारी Tata steel utilities and infrastructure services limited में ट्रांसफ़र की जा रही है। तो यहाँ पर ट्रांसफ़र की जाएगी। अभी फ़िलहाल की डेट में इसमें जो अनाउंसमेंट किया गया है यही है कि लगभग 26% की हिस्सेदारी यहाँ पर ट्रांसफ़र होगी। बट यहाँ पर कितना अमाउंट हम लोग को देखने को मिलेगा, पूरी क्या हम लोग को यहाँ पे फाइनेंशियल चीज़ देखने को मिल सकती है, वो अभी फ़िलहाल के डेट में यहाँ पे नहीं बताई गई है। साथ ही मैं बताना चाहूँगा कि कंपनी ने एक अपने बयान में ये भी कहा है कि T S U I S L Tata steel की पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी है। तो देखिए, सब्सिडरी कंपनियों के अंदर जो बिजनेस मोमेंटम अब तक हमने देखा है, वैसे देखा जाए तो जिस तरीके से टाटा स्टील का परफॉर्मेंस अब तक देखने को मिला है, तो बाकी की जो अदर कंपनी है उनके अंदर भी अच्छा खासा उतार चढ़ाव आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि टाटा स्टील के जो स्टॉक्स के बढ़ने का कारण यही है कि जिस तरीके से ग्लोबली हम लोग को संकेत पॉजिटिव देखने को मिले थे, तो टाटा स्टील के अंदर भी अच्छा खासा उछाल हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल चुका है। अब देखिए, ये जो हिस्सेदारी ट्रांसफ़र यहाँ पे करते हुए नजर आ रहे हैं, तो इसका क्या हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल सकता है, बेनिफिट देखने को मिलेगा या फिर यहाँ पे लॉस देखने को मिल सकता है। देखिए, कोई भी कंपनी हो अपनी हिस्सेदारी ट्रांसफ़र दो ही स्थिति में करती हुई नजर आती है। पहली स्थिति हम लोग को यहाँ पे क्या देखने को मिल रही है, पहली स्थिति हम लोग को यहाँ पे ये देखने को मिल रही है कि अगर इसकी सहायक कंपनी है, इसकी सब्सिडरी कंपनी है, उसके बिजनेस के अंदर हम लोग को उतना मोमेंटम देखने को नहीं मिल रहा है, तो कहीं ना कहीं कंपनी चाहेगी कि जैसे वो खुद स्ट्रांग है, उसकी सब्सिडरी कंपनी भी स्ट्रांग बनती हुई नजर आए, जिससे अच्छा खासा मुनाफा जो है कंपनी का होता हुआ नजर आए। दूसरी बात यह है कि दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि आजकल घोल माल बहुत चल रहा है, तो कहीं ना कहीं एक कंपनी अपने स्टेक जो है ट्रांसफ़र करती हुई नजर आती है ऐसी कंपनियों के अंदर, फिर अगर कल को उसकी कंपनी में कोई दिक्कत आ जाए तो वो उससे अलग हो जाएगी। तो यहाँ पे दोस्तों वैसे आप जानते हैं कि टाटा स्टील बहुत ही नामी गिरामी कंपनी है, टाटा की कंपनी है, तो कहीं ना कहीं अपने बिजनेस विस्तार के लिए ये इस तरीके का कदम उठाते हुए नजर आ रहे हैं। तो देखिए इस चीज़ का पॉजिटिव इंपैक्ट ही हम लेके चल सकते हैं ओवरऑल, क्योंकि स्टॉक्स के अंदर तो हम लोग को भले ही आपको डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिल रहा है, बट कहीं ना कहीं लॉन्ग टर्म के अंदर अगर देखा जाए तो वापस से आपको इसके अंदर एक नई उछाल जो है, नए कदम जो है देखने को मिल सकता है। देखिए रिटेल निवेशकों के सामने जो दिक्कतें हम लोग को दिखाई देती हैं वो क्या है दोस्तों, किसी भी लेवल के आसपास जब हम लोग खरीदारी करते हैं और स्टॉक्स के अंदर हम लोग अगर ऊपर के लेवल देखने को मिलते हैं तो अच्छा खासा मुनाफा हम लोग को होता है। बट यहाँ पे दिक्कत क्या निकल के आ रही है, दिक्कत ये है कि दोस्तों जब हमें स्टॉक मार्केट के अंदर पैसा मिलता है तब तो हम अपने आप को राजा समझने लगते हैं, हम लोग गिरावटों पर विचार नहीं करते हैं कि स्टॉक्स के अंदर गिरावट भी हम लोग को देखने को मिल सकती है। देखिए अगर कंपनी अच्छी खासी है, फंडामेंटल्स मजबूत हैं, खबरें अच्छी खासी प्राप्त हो रही हैं, पॉजिटिव सेंटिमेंट्स बना हुआ है, तो स्टॉक्स के अंदर माल उठाया जा सकता है, लॉन्ग टर्म के बारे में सोचा जा सकता है। बट यहाँ पे हम लोग को लॉन्ग टर्म के बारे में सोचने से पहले ये भी सोच लेना चाहिए कि स्टॉक्स के अंदर हम लोग को प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिल सकती है। अब देखिए प्रॉफिट बुकिंग कितनी भी हो सकती है, सौ रुपये गिर सकता है, दो सौ रुपये गिर सकता है, पाँच सौ गिर सकता है, कितना भी गिर सकता है। बट अगर कंपनी की बात करें, जो अगर मजबूत कंपनियां हैं उनके अंदर अगर गिरावटें भी हम लोग को देखने को मिलती हैं तो वापस से अच्छे खासे लेवल भी देखने को मिलते हैं। यहाँ पे दोस्तों एक क्वेश्चन निकल के आ रहा है, वो है टाइम का। तो टाइम हम लोग को मैनेज करके चलना चाहिए। वो क्या है दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि जिस तरीके से स्टॉक्स के अंदर इस समय आपने देखा हलचल बनी हुई है, टोटल मार्केट इस समय हम लोग को ऊपर की तरफ ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। तो देखिए प्रॉफिट बुकिंग होना तो स्वाभाविक है। अब अगर कंपनियाँ मजबूत हैं तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर अच्छा खासा प्रदर्शन करती हुई नजर आ रही है, तो कहीं ना कहीं इंपैक्ट आगे आने वाले क्वार्टर्स के अंदर भी हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल सकता है। स्टॉक्स की बात करते हैं, ग्यारह सौ सैंतीस रुपये के आसपास ये स्टॉक ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। भले ही आपको इसके अंदर गिरावट देखने को मिली हो, बट अगर मोमेंटम देखें पिछले छः महीने का तो अच्छा खासा दिखाई दे रहा है। काफ़ी काफ़ी दिनों तक कंपनियां अपने कंसोलिडेशन के फेज़ में चली जाती हैं, यानी कि एक ही प्राइस के आसपास स्टॉक्स का मूवमेंट हम लोग को देखने को मिलने लगता है। तो इस स्थिति को फिलहाल की डेट में आप परखें और फिलहाल की डेट में घबराने की कोई ऐसी आवश्यकता नहीं। जिस तरीके से कंपनी का बिजनेस अभी फ़िलहाल की डेट में हम लोग को अच्छा खासा रन करता हुआ नजर आ रहा है, तो वापस से आपको इस कंपनी के अंदर अच्छे खासे रुझान देखने को मिल सकते हैं, ऊपर के लेवल देखने को मिल सकते हैं। क्योंकि दोस्तों अगर आप जानते हैं कि एक साल के अंदर जिस तरीके से कंपनी ने बराबर हम लोग को पैसा दिया है, रिटर्न की अगर बात करते हैं तो दो सौ चवालीस परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न इसके अंदर बनते हुए नजर आए हैं। तो और भी मल्टीबैगर रिटर्न बनाने की ये कंपनी क्षमता रखती है। देखिए यहाँ पे दो तीन चीज़ें मैं आपको दिखाना चाहूँगा। जो कंपनी का टोटल रेवेन्यू है वो हम लोग को ईयर ऑन ईयर बेसिस पे इंप्रूव करता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ पे एक पक्ष हम लोग को मजबूत देखने को मिल रहा है। साथ ही में दोस्तों अगर नेट प्रॉफिट की बात करते हैं तो भले ही इसके अंदर आपको उतार चढ़ाव देखने को मिले हो, बट अगर आप ओवरऑल देखें तो कहीं ना कहीं स्थिति हम लोग को मजबूत देखने को मिल रही है। हाँ ये बात जरूर है कि दो हज़ार बीस के अंदर गिरावट देखने को मिली थी, बट उसके बाद शानदार रिकवरी कही जा सकती है।
लगभग सात हज़ार आठ सौ बासठ करोड़ के आसपास कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो हम लोग को बढ़ता हुआ नजर आया। यहाँ पे दोस्तों एक इंपॉर्टेंट चीज़ और है, वो भी मैं आपको बताना चाहूँगा, वो है अर्निंग पर शेयर। कितनी कमाई पर शेयर पे ये हम लोग को करती हुई दिखा रही है, तो लगभग sixty three point seven eight के आसपास निकल के आ रहा है 2021 में। इससे पहले देखिए तो लगभग 11 के आसपास ही देखने को मिल रहा था। तो देखिए इंप्रूवमेंट गजब का है। साथ ही मैं बताना चाहूँगा कि आरओई की स्थिति किस तरीके से दिखाई दे रही है। हाँ, ये बात जरूर है कि 2017 के अंदर ये माइनस में चला गया था, बट वापस से ऊपर नीचे के चार्ट पैटर्न हम इसके अंदर हम लोग को देखने को मिले। बट अगर अभी हाल फिलहाल की बात करते हैं तो दस दशमलव एक नौ के आसपास आपको इस समय देखने को मिल रहा है। साथ ही मैं बताना चाहूँगा कि डेप्ट टू इक्विटी किस तरीके का दिखाई दे रहा है। देखिए यहाँ पे 2020 की बात करते हैं तो 1.59 के आसपास था, इसके अंदर हम लोग को यहाँ पे गिरावट देखने को मिल रही है। 1.11 के आसपास 2021 के अंदर निकल के आ रहा है। तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो कंपनी के अंदर हम लोग को एनालिसिस कर लेनी चाहिए। साथ ही मैं बताना चाहूँगा कि हाल फिलहाल में जो कंपनी के नतीजे डिक्लेयर हुए थे तो सेल्स के अंदर हम लोग को उछाल देखने को मिला था क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। इसी तरीके से अगर बात करते हैं कंपनी की टोटल इनकम की तो 7000 करोड़ के आसपास निकल के आई थी। और अगर पिछले वाले क्वार्टर की बात करते हैं तो 3922 करोड़ के आसपास हम लोग को यहाँ पर देखने को मिली थी। इंटरेस्ट की बात करते हैं तो वो भी हम लोग को यहाँ पे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। साथ ही मैं बताना चाहूँगा कि टोटल इनकम कंपनी के हम लोग को इंप्रूव करती हुई नजर आ रही है। अब अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस का डेटा देखें तो किस तरीके की परफॉर्मेंस कंपनी के अंदर हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो 2021 की बात करते हैं तो एक लाख छप्पन हज़ार करोड़ के आसपास हम लोग को यहाँ पे सेल्स देखने को मिल चुकी है। तो इंप्रूवमेंट जारी है। पिछले साल देखें तो एक लाख अड़तालीस हज़ार करोड़ के आसपास थी। इसी तरीके से दोस्तों अगर नेट प्रॉफिट देखें तो लगभग सात हज़ार आठ सौ बासठ करोड़ के आसपास निकल के आया है। और अगर पिछले साल का देखें तो नौ नौ सौ चौरासी करोड़ के आसपास ही हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा था। साथ ही मैं बताना चाहूँगा कि जो कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स हैं, सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी इसके अंदर किसकी है, तो प्रमोटर्स की सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी इसके अंदर दिखाई दे रही है, लगभग चौंतीस परसेंट के आसपास इसके अंदर हिस्सेदारी है। साथ ही में अगर एफ I S की हिस्सेदारी की बात करें तो अठारह परसेंट के आसपास है, पच्चीस परसेंट के आसपास डी I S की हिस्सेदारी है और इक्कीस परसेंट के आसपास आपको पब्लिक की होल्डिंग यहाँ पे देखने को मिल रही है। अब देखिए एक और इंपॉर्टेंट पहलू क्या निकल के आ रहा है, वो है प्लेज होल्डिंग का। देखिए प्लेज होल्डिंग अगर देखें तो दिसंबर 2020 में लगभग तीन दशमलव तीन सात परसेंट के आसपास थी। अब फिलहाल की डेट में कितनी देखने को मिल रही है, लगभग एक दशमलव पाँच पाँच परसेंट के आसपास है। तो यहाँ पे प्लेज होल्डिंग जब जब गिरती हुई नजर आएगी तो कहीं ना कहीं कंपनी की स्थिति हम लोग को यहाँ पे मजबूत होती हुई नजर आएगी। साथ ही मैं बताना चाहूँगा कि इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या निकल के आ रहे हैं कंपनी के अंदर। तो यहाँ पे प्रमोटर्स अनप्लेज अगर होल्डिंग की बात करते हैं तो उसके अंदर हम लोग को यहाँ पे गिरावट देखने को मिल रही है। पहला पॉजिटिव पॉइंट यहाँ से ये निकल के आ रहा है। दूसरा ये है कि अगर प्रमोटर्स की, प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करते हैं तो उसके अंदर कोई भी फिलहाल की डेट में बदलाव नहीं देखने को मिल रहा है। म्यूचुअल फंड्स लगातार खरीदारी करते हुए नजर आ रहे हैं। इससे पहले देखा जाए तो दस दशमलव जीरो पाँच परसेंट के आसपास स्टेक थे और अगर अभी देखें तो ग्यारह दशमलव पाँच आठ परसेंट के आसपास आपको देखने को मिल रहे हैं मार्च क्वार्टर तक। साथ ही मैं बताना चाहूँगा कि म्यूचुअल फंड्स की जो स्कीम है उसके अंदर भी वृद्धि देखने को मिल रही है। लगभग अठहत्तर के आसपास हम लोग को पहले देखने को मिल रही थी और अगर अब देखें तो लगभग सेवेंटी नाइन के आसपास ही हो चुकी हैं। दोस्तों अगर आप नए हैं Demat Account ओपन कराना चाहते हैं तो आप UPSTOX के अंदर Demat Account ओपन करा सकते हैं। बेहतरीन कंपनी इसलिए दिखाई दे रही है क्योंकि लॉन्ग टर्म डिलीवरी बिल्कुल फ्री है। होल्डिंग पे किसी भी तरीके का ब्रोकरेज चार्ज कंपनी नहीं वसूलती है और वैसे भी आप जानते हैं कि काफ़ी सारी कंपनियां आईपीओ लेकर आ रही हैं, तो कहीं ना कहीं आईपीओ के अंदर अगर हम पार्टिसिपेट करते हैं तो मल्टीपल डीमेट अकाउंट हमारे पास में होने ही चाहिए। तो आप डीमेट अकाउंट ओपन करा के रख सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहाँ से जाकर सीधे अकाउंट ओपन करा सकते हैं। दोस्तों अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सकें। Thank you so much for watching.